zoya factor Hindi movie समीक्षा। The zoya factor Abhishek Sharma द्वारा निर्देशित 2019 भारतीय हिंदी भाषा की स्पोर्ट्स रोमांटिक ड्रामा फिल्म है। Anuja Chauhan के 2008 के इसी नाम के उपन्यास पर आधारित इस फिल्म में sonam kapoor और dulquer salmaan हैं। इसे 20 सितंबर 2019 को रिलीज किया गया था। जोया सिंह सोलंकी अपने प्रेम जीवन और पेशेवर जीवन में हमेशा के लिए उलझन में पड़ जाती है, जो तब सबसे निचले स्तर पर पहुंच जाती है जब उसका अमीर दंत चिकित्सक प्रेमी उसे छोड़ देता है और विज्ञापन एजेंसी में उसका बॉस उसके अकुशल काम से असंतुष्ट हो जाता है। लेकिन जल्द ही उसकी किस्मत उसे भारतीय क्रिकेट टीम के साथ एक विज्ञापन फिल्म की शूटिंग के लिए श्रीलंका भेज देती है। जोया की मुलाकात अचानक भारतीय टीम के कप्तान निखिल खोड़ा से होती है, जो कड़ी मेहनत में दृढ़ विश्वास रखता है और अपनी टीम की अंधविश्वासों पर निर्भरता के खिलाफ है। जब जोया को टीम के साथ नाश्ते के लिए आमंत्रित किया जाता है तो वह बताती है कि उसका जन्म उस दिन हुआ था जब भारत ने अपना पहला विश्व कप जीता था। इससे टीम को विश्वास हो गया कि जोया उनकी भाग्यशाली शुभंकर हो सकती है। जब टीम श्रीलंका में मैच जीतती है तो उसकी किस्मत सनसनीखेज रूप से चमक जाती है। इससे निखिल परेशान हो जाता है, जो जोया के प्रति आकर्षित हो जाता है, लेकिन अपनी जीत का श्रेय उसे देने के लिए मीडिया से भी चिढ़ जाता है। निखिल का भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान रॉबिन के साथ झगड़ा चल रहा है, जिनके चाचा बोर्ड के अध्यक्ष हैं। जब बोर्ड को जोया के भाग्यशाली आकर्षण के बारे में पता चलता है तो वे उसे अपने आधिकारिक भाग्यशाली शुभंकर के रूप में नियुक्त करने का निर्णय लेते हैं। निखिल इससे असंतुष्ट है और जोया को तुरंत जाने के लिए कहता है। गुस्से में जोया घर वापस चली जाती है। हालांकि बाद में निखिल उससे मिलने जाता है, अपने कृत्य के लिए माफी मांगता है और उसके लिए अपनी सच्ची भावनाएं भी व्यक्त करता है, जिसे जोया खुशी से स्वीकार कर लेती है। जोया ने बोर्ड के प्रस्ताव को ठुकरा दिया और निखिल के साथ रिश्ता जारी रखा। जोया को वापस लाने के लिए रॉबिन AWB को एक और विज्ञापन अनुबंध देता है, जिसमें जोया को प्रमुख बनाया जाता है। जोया बेहद खुश है क्योंकि इससे उसे निखिल के साथ अधिक समय मिलता है और यह उसके करियर में एक बदलाव का बिंदु है।
अपने रिश्ते को गुप्त रखने की पूरी कोशिश करने के बावजूद रॉबिन को अंततः जोया और निखिल के अफेयर के बारे में पता चल जाता है। वह जोया को निखिल के इरादों के बारे में चेतावनी देता है और दावा करता है कि निखिल केवल जोया को अपने लिए चाहता है ताकि वह स्टार खिलाड़ी बन सके। शुरुआत में जोया को रॉबिन पर विश्वास नहीं हुआ, लेकिन जब उसने उसे निखिल की एक रिपोर्टर के साथ हुई पिछली बातचीत के बारे में एक वीडियो भेजा, जिसमें रिपोर्टर ने निखिल को सलाह दी कि वह अपने आकर्षण से जोया को उससे प्यार कर ले ताकि वह इस प्रस्ताव को अस्वीकार कर दे। जोया का दिल टूट गया है। वह निखिल से भिड़ती है जो उसे बताने की कोशिश करता है कि रॉबिन उस तक पहुंचने के लिए उसका इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन व्यर्थ। निखिल द्वारा जोया को अपनी टीम से दूर रहने के लिए मूल अनुबंध की दोगुनी राशि की पेशकश करने के बाद जोया उससे अलग हो जाती है और इसके बजाय लकी मैस्कॉट बनने के लिए बोर्ड के प्रस्ताव को स्वीकार कर लेती है। जोया एक सनसनी बन जाती है और उसे क्रिकेट देवी के रूप में सम्मानित किया जाता है क्योंकि टीम इंडिया मैच जीतती रहती है। जोया को टीम से ज्यादा श्रेय मीडिया ने दिया है। निखिल ने बोर्ड से जोया को एक मैच से बाहर करने का अनुरोध किया जो टीम के लिए बहुत महत्वपूर्ण नहीं है। एक आसान मैच होने के बावजूद रॉबिन जानबूझकर हार जाता है, जिससे सभी को विश्वास हो जाता है कि जोया वास्तव में उनका लकी मैस्कॉट है और वे उसके बिना नहीं जीत सकते। एक विज्ञापन शूट के लिए देवी बनाए जाने के बाद जोया को एहसास हुआ कि भले ही टीम इंडिया विश्व कप जीत जाए, लेकिन लोग यह मानेंगे कि यह निखिल की कड़ी मेहनत के बजाय उसकी वजह से है। यह महसूस करते हुए कि रॉबिन और उसके चाचा दोनों निखिल को कप्तानी से हटाने के लिए उसका इस्तेमाल कर रहे हैं, जोया अनुबंध तोड़ देती है और भारत और श्रीलंका के बीच फाइनल मैच में आने से इनकार कर देती है। जोया निखिल से माफी मांगती है और उसे अगले दिन के लिए शुभकामनाएं देती है। अगली सुबह बीसीसीआई जोया को गद्दार कहती है और सैकड़ों लोग उसके घर के बाहर इकट्ठा होकर पथराव करते हैं। भारतीय क्रिकेट टीम जोया के बिना अपनी हार के बारे में आश्वस्त है, लेकिन निखिल ने उन्हें भाषण दिया कि कैसे उनमें से प्रत्येक ने यहां तक पहुंचने के लिए कड़ी मेहनत की है और उन्हें zoya factor की आवश्यकता नहीं है, जिसका अर्थ है कि उन्हें निश्चित रूप से अब इसकी आवश्यकता नहीं है। टीम अच्छा खेलती है और रॉबिन के उन्हें डुबाने की कोशिशों के बावजूद टीम इंडिया विजेता बनकर उभरती है, क्योंकि सभी को यह विश्वास हो जाता है कि उन्हें अपनी जीत के लिए लकी मैस्कॉट की जरूरत नहीं है।
बाद में निखिल जोया के घर आता है और उससे अपने प्यार का दावा करता है और वे सुलह कर लेते हैं। उपसंहार में निखिल और जोया की शादी हो जाती है और वे मैच से पहले कभी भी नाश्ता न करने का नियम बनाते हैं। भारतीय क्रिकेट टीम ने आखिरकार अपना अंधविश्वास छोड़ दिया और कड़ी मेहनत करने में विश्वास किया। रॉबिन और उनके चाचा को बेईमानी के आरोप में बीसीसीआई ने निलंबित कर दिया है। जोया अंततः अपनी नौकरी से इस्तीफा दे देती है और अपनी विज्ञापन एजेंसी खोल लेती है।